वहीं महिला आरक्षण बिल पेश होने के बाद सांसद भोला सिंह ने भी न्यूज़ इंडिया के संवाददाता अली शरर से खास बातचीत की है। बातचीत में उन्होंने क्या कहा है वो भी आप सुनिए।
नए संसद भवन के आज पहले दिन महिला आरक्षण बिल पेश किया गया संसद में। ज़्यादा बात करने के लिए हमारे साथ खुद डॉक्टर भोला सिंह बीजेपी सांसद हैं, उनसे बात करके जानेंगे कि इससे महिलाओं को क्या फ़ायदा होगा। सर, इससे महिलाओं को क्या फ़ायदा होगा आने वाले समय में?
महिला आरक्षण जैसा कि लोकतंत्र की व्यवस्था में बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने संविधान में सबको बराबर का अधिकार देने की बात की और उसमें महिलाओं को भी बराबर का अधिकार मिले। देश में माननीय मोदी जी के प्रधानमंत्री बनने के बाद नारी सशक्तिकरण पर बहुत विशेष बल के साथ में योजनाओं से उनको लाभान्वित किया गया और माननीय प्रधानमंत्री जी इस देश की महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाना चाहते हैं। उसी का परिणाम है कि हर क्षेत्र में महिला निरंतर आगे बढ़ रही हैं। जब से बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ अभियान शुरू हुआ, हर क्षेत्र में हमारी बेटियाँ आगे बढ़ रही हैं, आगे बढ़ के अपने आप को अच्छे उस पर प्रूव कर रही हैं प्लेटफॉर्म पे। अब ये राजनीति में आ, अगर हम लोकसभा विधानसभा छोड़ दें तो हर क्षेत्र में प्रधानी में भी, ब्लॉक प्रमुख में भी, जिला पंचायत में भी, चेयरमैन में भी आरक्षण महिलाओं को मिलता है। लोग
अच्छा, कांग्रेस का ये कहना है कि पिछले 27 साल से बिल रुका हुआ था, लगातार वो इसका विरोध कर रहे थे और राजीव गांधी के समय में ये योजना लाने का सोचा गया था।
कांग्रेस ने तिरसठ साल इस देश में शासन किया है। अगर वो सोचते तो कर देते, इतना लंबा समय नहीं लगता है किसी काम को पूरा करने में। निरंतर जब अटल जी थे, बहुमत ना होने की वजह से ये बिल पास नहीं हो पाया, लोगों ने उसको पास नहीं होने दिया। लेकिन माननीय प्रधानमंत्री जी की जो महिला सशक्तिकरण की सोच है, लोकसभा और विधानसभा में भी महिलाओं को बराबर का अधिकार मिले, इस उद्देश्य को लेकर बिल लाया गया है। और निश्चित ही इसमें आरक्षण से जो आज सर्वाधिक अगर हम देखते हैं आज़ादी से लेकर अभी तक, तो अभी 82 महिला मोदी जी के नेतृत्व में लोकसभा में संसद में है। तो अभी और उसमें आरक्षण के साथ में तैंतीस परसेंट आरक्षण के साथ में महिलाओं को आने का मौका मिलेगा, महिलाओं को अपने आगे बढ़ने के लिए राजनीति में भी उनको अधिकार जो है उनको मिलेगा।
भोला सिंह सांसद जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि आने वाले समय में महिलाओं को बल मिलेगा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भी यही इच्छा है कि आने वाले समय में महिलाओं को पूरा सम्मान मिले। कैमरामैन अरब के साथ अली शरर, न्यूज़ इंडिया, दिल्ली।